हरे कृष्णा। भारत में जब भी नदियों की बात आती है, गंगा और यमुना के बाद नर्मदा का नाम सबसे ऊपर होता है। न जाने कितनी धार्मिक प्रथाओं को खुद में समेटे हुए ये खूबसूरत नदी सदियों से बहती जा रही है और अपने पवित्र जल दूसरों तक पहुँचा रही है। चाहे अमरकंटक का घाट हो या ओंकारेश्वर का किनारा, ये नदी अपने आप में ही पवित्रता का प्रतीक है और हिंदुओं के बीच न जाने कितने समय से पूजी जाती रही है। यह नदी भारत के पश्चिम में बहने वाली सबसे बड़ी नदी है। नर्मदा मध्य प्रदेश में स्थित अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है। यह नदी भ्रंश घाटी से पश्चिम से पूर्व की ओर बहती है और यह नदी एक गहरे कंठ से होकर बहती है, जो इसके आसपास के स्थान को एक सुरम्य स्थान बनाती है। अपनी जल धारा से दूसरों को सुसज्जित करने के साथ नर्मदा न जाने कितनी कही अनकही कथाओं को अपने आप में समेटे हुए निरंतर बहती जा रही है। आइए जाने इस नदी से जुड़े कुछ ऐसे रोचक तथ्यों के बारे में जो आपने शायद पहले कभी ना सुनी हो। नर्मदा नदी को रेवा के नाम से भी जाना जाता है। यह मध्य भारत की एक नदी और भारतीय उपमहाद्वीप की पांचवी सबसे लंबी नदी है। यह गोदावरी नदी और कृष्णा नदी के बाद भारत के अंदर बहने वाली तीसरी सबसे लंबी नदी है। मध्य प्रदेश राज्य में इसके विशाल योगदान के कारण इसे मध्य प्रदेश की जीवन रेखा भी कहा जाता है। यह उत्तर और दक्षिण भारत के बीच एक पारंपरिक सीमा की तरह कार्य करती है। यह अपने उद्गम से पश्चिम की ओर 1312 किलोमीटर चलकर खंभात की खाड़ी अरब सागर में जा गिरती है। नर्मदा मध्य भारत के मध्य प्रदेश और गुजरात राज्य से बहने वाली एक प्रमुख नदी है। मैकल पर्वत के अमरकंटक शिखर से नर्मदा नदी की उत्पत्ति हुई। इसकी लंबाई लगभग 1312 किलोमीटर है, जो इसे भारत की सबसे लंबी नदी के रूप में प्रस्तुत करती है। अमरकंटक कई ऋषि और मुनियों की तपोभूमि रही है। जगत गुरु शंकराचार्य ने यहीं पर नर्मदा के सम्मान में नर्मदा अष्टक लिखा था। नर्मदा के जल का राजा है मगरमच्छ, जिसके बारे में कहा जाता है कि धरती पर उसका अस्तित्व 25 करोड़ वर्ष पुराना है। माँ नर्मदा मगरमच्छ पर सवार होकर ही यात्रा करती हैं। धरती पर नर्मदा अवतरण की कथा स्कंद पुराण में मिलती है। स्कंद पुराण में वर्णित है कि राजा हिरण्य तेजा ने चौदह हज़ार दिव्य वर्षों की घोर तपस्या से शिव भगवान को प्रसन्न कर नर्मदा जी को पृथ्वी तल पर आने के लिए वर मांगा। शिव जी के आदेश से नर्मदा जी मगरमच्छ के आसन पर विराज कर उदयाचल पर्वत पर उतरी और पश्चिम दिशा की ओर बहकर गई।
उसी समय महादेव जी ने तीन पर्वतों की सृष्टि की, मेट, हिमावन, कैलाश। इन पर्वतों की लंबाई बत्तीस हज़ार योजन है और दक्षिण से उत्तर की ओर पाँच सौ योजन है। स्कंद पुराण के रेवा खंड में ऋषि मार्कंडे जी ने लिखा है कि नर्मदा के तट पर भगवान नारायण के सभी अवतारों ने आकर माँ की स्तुति की। पुराणों में ऐसा भी वर्णित है कि संसार में एकमात्र माँ नर्मदा नदी ही है जिसकी परिक्रमा सिद्ध, नाग, यक्ष, गंधर्व, किन्नर, मानव आदि सभी करते हैं। माँ नर्मदा की महिमा का बखान शब्दों में नहीं किया जा सकता। देव सरिता माँ नर्मदा अक्षय पुण्य देने वाली है। श्रद्धा, शक्ति और सच्चे मन से माँ नर्मदा का जन अर्चन करने से सारी मनोकामनाएँ पूर्ण होती है। सरस्वती नदी में स्नान करने से जो फल तीन दिन में मिलता है, वही गंगा जी में स्नान से वह एक दिन में ही मिल जाता है। लेकिन यही फल माँ नर्मदा के दर्शन मात्र से ही मिल जाता है। सतयुग के आदि कल्प से इस धरा पर जड़ जीव चैतन्य को आनंदित और पल्लवित करने के लिए शिव तन्या का प्रादुर्भाव माघ मास में हुआ था। आदि गुरु शंकराचार्य जी ने नर्मदा अष्टक में माता को सर्वतीर्थ नायकम से संबोधित किया है, अर्थात माता को सभी तीर्थों का अग्रज कहा गया है। नर्मदा के तटों पर ही संसार में सनातन धर्म की ध्वजा पताका लहराने वाले परमहंसी योगियों ने तप कर संसार में अद्वितीय कार्य किए। अनेक चमत्कार भी परमहंसियों ने किए, जिनमें दादा धुनी वाले दादा ठनठन पाल जी महाराज, रामकृष्ण परमहंस जी के गुरु तोतापुरी जी महाराज, गोविंद पाद आचार्य के शिष्य आदि गुरु शंकराचार्य जी सहित अन्य विभूतियाँ शामिल हैं। आज अमरकंटक से लेकर खंभात की खाड़ी तक के रेवा प्रवाह पथ में पड़ने वाले सभी ग्रामों व नगरों में उल्लास और उत्सव का दिन है, क्योंकि यह दिन नर्मदा जयंती का होता है। हर हर नर्मदे। आशा करती हूँ आज की ये कथा आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो एक लाइक और कमेंट ज़रूर कर दें। हम मिलेंगे ऐसी ही सुंदर कथाओं के साथ। तब तक के लिए राधे राधे, हर हर नर्मदे।